दही सिर्फ खाने में ही स्वादिष्ट नहीं होता है, इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा होते हैं। दही हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन, कैल्शियम और कई तरह के विटामिन से ये भरपूर होता है। दही खाने से आपकी पाचन क्रिया दुरुस्त रहेगी, ये इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है और दही में अच्छी मात्रा में कैल्शियम होने की वजह से ये आपकी हड्डियों को भी बहुत ज़्यादा मजबूत बनाता है। लेकिन दही खाने का सही तरीका भी आपको पता होना चाहिए। तो आज हम जानेंगे कि दही खाने का सही तरीका क्या होता है। सबसे पहले जब आपको दही खाना हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि दही हमेशा नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि फ्रिज में रखा हुआ दही लोग खाते हैं, वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है। तो आप अगर फ्रिज में रख भी रहे हैं तो उसको आधा घंटा पहले आप निकाल दें, जब नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए तभी आप दही का सेवन करें। दूसरी बात जो होती है वो है कि आपको हमेशा फ्रेश घर में बना हुआ दही ही खाना चाहिए। कई बार लोग मार्केट से लेकर आते हैं, वो पहले से ही कई दिन पुराना दही होता है, फिर उसको भी हम फ्रिज में रख देते हैं, तो ऐसा दही फ़ायदा नहीं करता है। अगर आप दही का असली फ़ायदा लेना चाहते हैं और अगर आपने इसको फ्रिज में भी रख दिया है तो भी आप इसको निकालें, आधे घंटे के लिए नॉर्मल टेम्परेचर पे लाएं, फिर आप इसको खा सकते हैं। लेकिन एक दो दिन से ज़्यादा पुराना दही आप ना खाएं। आप जब दही खा रहे हो तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ या थोड़ा सा मिश्री मिला सकते हैं, इससे दही का टेस्ट भी बढ़ जाएगा और दही का जो गुड़ है, जो क्वालिटी है, वो भी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। कुछ चीज़ों से आपको बचना भी चाहिए, जैसे कि दही खाने के बाद तुरंत चाय या कॉफ़ी नहीं पीनी चाहिए, ये नुकसान करता है। तो इसलिए दही खाने के बाद इन चीज़ों में आप थोड़ा सा गैप ज़रूर रखें। आप दही को चावल के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और हेल्दी भी होता है। आप दही का रायता बनाकर खा सकते हैं, इसको आप फ्रूट में डालकर भी खा सकते हैं और इसका आप कई ग्रीन वेजिटेबल का का रायता आप बनाकर इसको खा सकते हैं। और एक बात का और ध्यान रखें कि दही को कभी भी गर्म करके नहीं खाना चाहिए। जैसे कि बहुत सारे लोग अक्सर ग्रेवी को गाढ़ा बनाने के लिए उसमें दही का इस्तेमाल करते हैं, तो ये नुकसानदेह होता है। आप कभी कभार कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग अक्सर इसका सेवन करते हैं। तो ये दही को गर्म करने से उसके जो बैक्टीरिया होते हैं वो बहुत तेज़ी से एक्टिव हो जाते हैं, क्योंकि जब आप दही को अगर गर्म करते हैं या किसी ग्रेवी में गाढ़ा बनाने के लिए उसको डालते हैं तो जब जैसे ही दही गर्म होता है तो इसमें जो गुड बैक्टीरिया होते हैं वो मरने लगते हैं। तो इससे जो दही का फ़ायदा होता है वो कम हो जाता है और दही नुकसानदेह हो सकती है और जो ग्रेवी होती है बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती है। इससे कई बार लोगों का पेट फूल जाता है, गैस बनती है, इस तरह की शिकायतें भी हो जाती हैं। तो आप दही खाने के समय इन चीज़ों का ध्यान रखें और आप फ्रूट्स में और वेजिटेबल के साथ उसका रायता बना के या वैसे ही दही या उसका छाछ बनाकर या उसकी लस्सी बनाकर आप दही को इस्तेमाल कर सकते हैं।